हेलो वीवर्स वेलकम टो आज चैनल आज हम लोग जो डिसकस करेंगे ओ है टॉप 10 MCQ टाइफ कोसिन एंसर आपका जो रानिंग कॉंपटिटिव एक्जामिनेशन है उसके लिए हमारे जो फ्रास्ट कोसिन है फ्रास्ट कोसिन क्या है ओंह सलो एपलाइट्स मतलब वहएमसलों जो एपलाइट होगा और फ़रद परपास हैएवह डीसक कारण तो हमसलों जह लोगको लिखना quartz बीकल टो आई इंटो आ बाद में हम लोग देखा हूं हो डिकल ऐन इंटो ए्ट सेट जब हम एकल बात है था वह हम बताया था वह बदीची तो इसमें हम लोगो राइडेंसर को मारक करने के लिए हम लोग को क्या चाहिए तो अप्साने के है नाइक क्रोम ऑप्सान भी क्या है को पार ऑप्सान सी उरेका ऑप्सान डी निकल तो मतलब हीटिंग एलिमेंट सोच लिए आपके पास हीटर है हीटर के लिए जो हीटिंग है,이다, छी साहा हुआ हए, हमस्तुन की लिविप है, आपका जो एबिलीटी है, मतलब काम करने का जो एबिलीटी है, उसको हम fonction A कै है, पावर, option B, Đनरजी, option C, Q option D, horsepower तो मतलब हम लोग को जो काम करने का जो ability है उसको हम लोग को क्या बोलना है यहाँ पर option क्या है energy है मतलब to ability to doing work को हम लोग को energy बोलना है तो option B जो है यहाँ पर हम लोग देखा जो resistance का है कि हम लोग series में connect किया तो equivalent resistance का value क्या होगा equivalent resistance R equivalent equal to 5 plus 5 plus 5 तो हम लोग को क्या मिलेगा 15 हम लोगों मिल गया बट इहाँ पर हम लोग को जो voltage connect किया मतलब जो volt का value है V equal to 1.5 है तो R का value क्या है 15 है तो according to home slope V equal to IR तो इससे हम लोग को क्या मिलेगा इससे हम लोग को value मिलेगा आई का I equal to क्या मिलेगा 15 by 1.5 by 15 तो मतलब 0.1 ampere हम लोग को मिल जाएगा यहाँ पर option है आप पर स्थाम रिप्रेजेंट इन राइट हैं रूल मतलब फ्रेमिंग का जो राइट हैं रूल था और लेप्ट हैं रूल था यहाँ पर राइट हैं जो रूल है ओ इंडिकेट क्या किया है और आपके लिए राइड एंसर होगा तो next question क्या है हम लोग को discuss करना है next question क्या है what is the value of the current in a short circuit आपका जो रहेगा तो i क्या होगा i at the infinity तो रीच करेगा तो i कभलू क्या होगा होगा औहाप साण इसडरприक्स क्रीश श्णलल隹्रेट हैं & current क्या रहेगा in infinity में reach करेगा तो यहां पर option जो है B और राइड एंसर होगा तो next question क्या है what is the working rate call मतलब आपका working rate W by T को हम लोगो क्या बोलना है option A क्या है power option B क्या है energy option C क्या है force option D क्या है torque मतलब W by T का जो value है उसको हम लोगो क्या बोलना है मतलब work done by time उसको हम लोगो क्या बोलना है power बोलना है तो यहां पर option A में है power तो power क्या होगा आपके लिए right answer होगा तो next question क्या है 250 watt 250 volt lamp will be resistance मतलब यहां पर जो power का value है ओ क्या है 250 आपका जो resistance का value भी है हैं लिएक टूब टूंटू नेख्कूमियक्टलोग मिल जाएगा सण के लिएक स्कूष के लिए हम लोग को reduce करना है आपका resistance को कहा होगा इंक्रीज होगा तो option A क्या है Length, option B with option C cross-section area, option D क्या है Hit, तो यहां पर हम लोग को पाता है resistance का जो फर्मूला है वहां पर फर्मूला में पाता है R equal to row into L by A, तो मतलब आपका जब area को हम लोग को जब decrease करना है आपका जो resistance का आपका resistance का value increase होगा तो यहां पर option C जो है cross-section area A क्या होगा आपके लिए right answer होगा next question क्या है what is the supply frequency value of the India मतलब इंडिया का जो supply frequency का value है standard value है ओ क्या है option A 50 Hz, option B 45 Hz, option C 55 Hz, option D 51 Hz तो हम लोग को पाता है इंडिया का जो standard frequency का value है ओ क्या है 50 Hz है तो हम लोग को जो यहां पर option A 50 Hz ओ क्या होगा right answer होगा so हमारो जो चैनल है उसको subscribe कीजिए और जो वीडियो है उसको भी share कीजिए और असमोवी बेल आइकन भी प्रेस कीजिए so thanks for watching my this video